हेलो दोस्तों, welcome to KRK Law Classes। मेरा नाम है Kasif Khan और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Directorate of Enforcement में आई हुई Legal Consultant की जॉब पोस्ट के बारे में। दोस्तों, ED जो है वो एक इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है जो कि डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर आती है। ये बेसिकली वो वर्क करती हैं जो कि रिलेटेड होता है रेवेन्यू से और जो कि रिलेटेड होता है फॉरेन एक्सचेंज के वॉयलेशन के केसेस से। तो यहाँ पर एक Legal Consultant की पोस्ट है जिसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि कितनी वैकेंसीज हैं, कौन-कौन इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, कैसे इसका एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करना है और बाकी सारी अदर इंपॉर्टेंट डिटेल्स को। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें ताकि बाकी लोगों को भी इसकी इन्फॉर्मेशन पहुँचती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको इनकी Official Website पे जाना है जो कि है W W W dot enforcement directorate dot G O V dot in. यहाँ पे आपको एक अदर सेक्शन मिलेगा। अदर सेक्शन में आपको vacancy का सेक्शन मिलेगा। जब vacancy के सेक्शन में आपको आप क्लिक करेंगे तो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर का एक नोटिफिकेशन होगा जिसको आपको ओपन कर लेना है। इसको ओपन इसलिए करने की ज़रूरत है क्योंकि इसी के साथ इसका फॉर्म अटैच है जिसको फिल करके आपको इनके एड्रेस पे भेजना है। अब चलिए बात करते हैं आगे की इंपॉर्टेंट डिटेल्स को। दोस्तों, ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि 29 तारीख को रिलीज़ हुआ था। यहाँ पर डेट 23 दी हुई है, बट ये जो नोटिफिकेशन है वो 29 तारीख को आया है। ये 29 तारीख का डेट इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी डेट से जो है आपको 21 दिन के अंदर अंदर जो है ये फॉर्म फिल करके सबमिट करना है। मतलब कि अगर आप कैलकुलेट करें तो एक हिसाब से आपका जो 20 दिसंबर है वो इसकी लास्ट डेट होगी। और यहाँ पर टोटल 6 पोस्ट हैं। 6 पोस्ट जो है Legal Consultant की है और इसी को हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। जो भी एलिजिबल कैंडिडेट हैं वो इसकी Official Website पे जा सकते हैं और इसी वेबसाइट पे जो है आपको मैंने बताया कि जो नोटिफिकेशन है उसी के साथ इसका एप्लीकेशन फॉर्म है जिसको आपको फिल करके ये जो एड्रेस दिया गया है यहाँ पे आपको भेजना है सारे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स के साथ। अब क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास बैचलर डिग्री इन लॉ होनी चाहिए और या तो नेशनल स्कूल से या फिर किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से जो कि बार काउंसिल से रिकॉग्नाइज्ड हो। 2 साल का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है एज ए एडवोकेट प्रैक्टिस करने का क्रिमिनल लॉ में या फिजिकल लॉ में, तो यहाँ पर आपको मान्यता ज़्यादा दी जाएगी। एज लिमिट की बात करें तो 32 साल के जो भी कैंडिडेट हैं वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि जो भी कैंडिडेट होंगे उनको इस फॉर्म को डाउनलोड करना है, उसको फिल करना है। फिल करने के बाद उसमें सारे अपने जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट हैं, जो सर्टिफिकेट वगैरह हैं, उसको लगाना है। लगाने के बाद यहाँ पे आपको उस इन्वेलप के ऊपर लिखना है selection for the post of legal consultant in ED। ये लिखकर आपको इस एड्रेस पर भेज देना है डिप्टी डायरेक्टर को।
दोस्तों आगे बात करें तो जैसा कि इसकी जो सैलरी की बात करें तो सैलरी बहुत ही अच्छी है, आपको अस्सी हज़ार रुपये पर मंथ इन हैंड आपको मिलने वाला है। यहाँ पर टर्म्स की बात करें तो पहले जो है तीन साल के लिए आपको कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे अपॉइंट किया जाएगा, जो कि रिन्यू होता रहेगा first year, second year, third year में, जैसे कि आपका काम है, और ये एक्सटेंड होगा पाँच साल के लिए। ठीक है, जैसे कि आपकी परफॉर्मेंस होगी, ऑफिशियल रिक्वायरमेंट होगी, उस हिसाब से जो है ये मैक्सिमम पाँच साल के पीरियड के लिए आपका ये पोस्ट एक्सटेंड हो सकती है। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो जो भी एप्लीकेशन फॉर्म भेजे जाएंगे उसमें से ये ये लोग जो हैं वो शॉर्टलिस्ट करेंगे। शॉर्टलिस्ट करने के बाद आपको इंटरव्यू की कॉल आएगी। आपको इंटरव्यू इनके जो है हेडक्वार्टर हैं, जो कि इनका ऑफिस है, वहाँ पे जाके आपको देना है। इंटरव्यू में आप सिलेक्ट हो जाते हैं तो आपको ये पोस्ट आराम से मिल जाएगी। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो। आई होप आपको इस जॉब पोस्ट से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन क्लियर हो गई होगी। फिर भी कोई डाउट है तो आप हमें comment बॉक्स में बता सकते हैं। सारी इंपॉर्टेंट लिंक्स जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, आप वहां से जाकर जो है उस लिंक के थ्रू इसकी Official Website पर पहुंच सकते हैं। इसके अलावा जो भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो हम अपने इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर करते रहते हैं। आप हमारी सोशल मीडिया हैंडल्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आपको legal updates time to time मिलती रहे। मिलते हैं ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, कीप रीडिंग।